हलो नमस्कार दोस्तो हमारे इस यूट्यूब चनल में आप सभी का स्वागत है तो दोस्तो आज का जो मैंने ट्रेड लिये वो मैं आपको बताता हूँ कि आज मैंने मौनिंग से कितने ट्रेड लिये थे और कितना मेरे को प्रॉफिट हुआ है तो आप यह जो स्क्रीन पर दे मिनिमम 5-10 पॉइंट का टार्गेट होता है और उसी साब से मैं ट्रेड लिता हूँ और आप स्क्रीन पर देख रहे हैं आज मुझे 2700 रुपे का प्रॉफिट हो और यह जो पूरा प्रॉफिट हुआ है न दोस्तो इसमें मैंने जो अमॉंड लगाया है वो भी मैं आपको वो 17700 की पुटपे हुआ है जिसमें मुझे 1162 रुपे का प्रॉफिट हुआ है और उसके बाद जो प्रॉफिट हुआ है वो 17850 की पुटपे हुआ है वहाँ पे मुझे 500 का प्रॉफिट हुआ है और उससे कम जो मुझे प्रॉफिट हुआ है वो 17650 की पुटपे हुआ है वह 455 का हुआ है और जासे मैं आपको दिखाता हूँ करते हैं तो आप यह देख रहे हैं यह वाइ करते हैं और उसको पीश्य करते हैं और यह सेल करते हैं तो वह इसके और यशाण एक तपको मैं आपको जो चेह, इसके मैं नव french बिखेतま जीश्य को लिए थे शाद एक दो तीन चार पांच शे हां सॉरी मैंने टूटल छे ट्रेड लिए हैं एक ट्रेड साहथ उसी में मिक्स होगा इसलिए वो पांच शे ट्रेड वहां पर दिखा रहा है पहली बार मॉनिंग में मैंने जो ट्रेड लिया था वो नो बच्के 16 में टौर बूटल पर मैंने ट्रेड लिया था वो लिया था वो मैंआ आप लोगों को बताता हूँ यह मेरा निफ्टी का चार्ट है चार्ट खुल रहा है दोस्तो अभी दोस्तो profit तो सब लोग बताते हैं लेकिन ये कोई नहीं बताता होगा कि आपको ये profit कैसे आपने यह अन किया है क्यों आपने trade लिया है आपके mind में उस time पे चल रहा था तो दोस्तों ये मैंने पांच मिन्ट का चार्ट लगाया हुआ है अब मैं आपको इसमें दिखाता हूँ कि मैंने जब मॉनिंग में टेडल लिया था तो वो क्यों लिया था देखो आप यह मैंने एक मिन का चार्ड लगा है दोस्तों इससे आप लोगों को एजी रहेगा समझने में अब यह देखो दोस्तों आप यह जो मैंने पहले ट्रेड लिया था यह जो पहली जो केंडल है आप देखो इसको यह पहली केंडल थी यह यहां तक उपर गया तो उसके बाद यह सस्टेंड नहीं कर पाया जैसे यह नीचे आया मैंने यह पर अपना जो फुट था वो मैंने बाई कर लिया था और 17,835 से लेकर यह 17,832 तक आया तो उसमें मैंने जो पहला प्रॉफिट था वो वहाँ पे बुक किया मैंने आपको दोस्तों बताया कि मैं हमेशे छोटे छोटे प्रॉफिट के लिए काम करता हूँ अगर आप आप आप्सन बायर हो तो आपको कभी भी बड़े प्रॉफिट के लिए नहीं ब कमेंट करिए और हमारे यूटूब चैनल को आप सब्सक्राइब करिए और आने वाले दिनों में हम लोग जो बिगिनर्स हैं जो नई लोग हैं उनको हम लोग कौसिस करेंगे कि उनको भी हम लोग ट्रेनिंग दें जिससे उन लोगों को भी बेनिफिट मिले दूसरा एक मेर जो भी कौसिस होती है वो खुद के अनिलाइसिस के लिए है और ये मैं अपना परसनल एजो केसन परपस के लिए मैं वीडियो बनाता हूँ बाकी मैं किसी को रिकॉमेंडेट नहीं करता हूँ कि आप कोई भी टेट ले या नहीं ले तो दोस्तों नमस्कार मिलते अगले वी करते हैं